Hi, Let's Make No Oil meoniqs ये meoniqs की recipe शेफ को नाल किये। मैंने इनके रिल्स को देखा था तो मुझे the no oil की मिला और पता लगा पनीर से भी हम बना कि या कर सकते हैs मैंने सोचा चलो recipe बना के देख लेते हैं ये ये काफी ज़ाद size लगा था इससे न मैंने जब बनाया था तो मैंने दो ब्रेड एजीली खा लिया था, बहुत ही जाधा टेस्टी था, तो यहाँ पर हम सबसे पहले ले ले लेंगे 200 ग्राम पनीर, पनीर को डाल देंगे, हम थोड़े थोड़े चॉप करके, लेंगे यहाँ पर 10 से 12 काजु को, भिगो के बहुत जड़ा नहीं डालेंगे, थोड़ा सऺड़े रइजेब्भा को डालेंगे, तो यहाँ पर शीमोध बना लेंगे, तो यहाँ पर अच्छे से त्यार करकरे लेंगे गाईज अगर आप मेरे चैनल में नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर आप चाहते हैं कि मैं बड़े-बड़े शेफ्स की रेसिपीज को रिक्रियेट करूँ तो आप मुझे कमें सेक्शन में ज़रू बताएं अब इसे ट्रांसफर कर लेंगे बाउल में और जैसी कि मैंने आपको का इसे आप एक दिन के लिए फ्रिज में रख लेंगे न तो ये काफी दिनों तक फ्रेश रहेगा इसे बाहर मत रखिएगा अब इसे सैंड्विच के उपर स्प्रेड करेंगे तो काफी ज़्याद अच्छा लगेगा इनफेक्ट मैंने तो इसे सिर्फ ब्रेट पे लगा कर खाया था जो कि शेफ कुनाल ने भी खाया था तो उन्हें काफी जाद अच्छा लगा तो मुझे उमीद नी थी कि मुझे भी पसंद आ जाएगा लेकिन मैंने जबी ट्राय करा खागर तो मुझे काफी जाद अच्छा लगा तो आज की रेसीपी आप लोग ज़रू ट्राय कीजेगा तो कैसी लगी आज के शेफ कुनाल की रेसीपी मुझे कमें सेक्शन में ज़रू बताए वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में मेरी रेसीपी को ज़ादा से ज़ादा शेयर भी कीजेगा तो मिलते हैं नहीं रेसीपी के साथ